यहां पे यह बड़ा सा सुन्दर सा फाउंटेन है चलो अब हम एंटर करते हैं लेक के अंदर देखिए बहुत सारे यहां पे डस्ट बीन दिखेंगे जो कि दिखाता है कि एहमदाबाद के लिए आज भी उसकी स्वच्छता के कितने महाईने है यहां पे आप देख सकते हैं खुले में दुम्रूल पान करने वाले लोग सिगरेट पीने वाले लोग यह बड़ा सा लेक है जिसमें अभी पानी नहीं है बट इसकी सुन्दरता देखिए इतने सुन्दरता से इसको सजाया गया है इतना इसके इंफ्रस्ट्रक्चर पे खर्चा किया गया है इसकी जाडियों तक को काट काट के सुन्दर शेप में रखा गया है इसके एकदम सामने हम देख सकते हैं यह कल्यान पुष्टी हवेली दूसरे स्थान पे है उसके और सामने है यह होटल हयात दोस्तों आपको बता दूँ यह जो होटल हयात है यह वही हयात है जिसमें नरेंद्र मोदी जी हमारे वड़ा प्रदान उन्होंने जापनीज प्राइम मिनिस्टर को रखा था और वन आफ दे एहमदाबाद स्मोस्ट लग्जिरियस होटल्स यह हयात जिसका मैंने पहले भी एक वीडियो अपलोड करा हुआ है मेरी फैमिली के साथ उसके एकदम सामने है यह एक्रोपोलिस आलफा मॉल जो की एहमदाबाद का सबसे बड़ा मॉल है यहाँ पर आप देख सकते हैं बड़े बुढ़े बुढ़े बुजूर्ग गंजे नशेडी छोटे छोटे बच्चे हर को यहाँ पर आता है यह सारवजनिक है ज्यादा तर के कपल्स आप आपको देखने मिलेंगे कपल्स एस वेल एस फ्रेंड्स और शाम को ज्यादा तर यहां पर जोगिंग करने वाले लोग भी आते हैं ठीक है तो यह रहा आपका वस्त्रापुर लेक बहुत ही उंदा बैटने की सुविदा यहां पर और जैसे की मैंने बताया बहुत ही सुन्दरता से इसको सजाया हुआ फूरा लेक यहां से आप देख सकते हैं और जब पानी आता है इदर मौनसुन में तब इसकी रौनक कुछ अलग ही हो जाती है ठीक के दन बाबाई